Welcome to my channel Robust Bazaar. आज हम बात करेंगे एक और penny stock के बारे में। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो भी नए व्यूअर्स मेरे चैनल पे विजिट करते हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें और ऑल बटन पे ज़रूर क्लिक करें, क्योंकि ताकि आपको सारे लेटेस्ट नोटिफिकेशन मेरे मिल सकें। जो भी वीडियोस मैं अपलोड करता हूं उसकी डिटेल्स आपको यूट्यूब पे मिलती रहें। अब चलिए हम स्टॉक के बारे में बात करते हैं। इसका नाम है जीजी इंजीनियरिंग लिमिटेड। इसमें काफ़ी सारे रोचक तत्व मैं आपको दिखा सकता हूं। इस स्टॉक में आपको क्यों नहीं निवेश करना चाहिए। काफ़ी सारे निवेशक हैं जिनने इसमें निवेश करके बैठे हैं काफ़ी बड़े-बड़े दामों में। आप देख सकते हैं पिछले छः महीने से स्टॉक डाउन ट्रेंड में है। जो स्टॉक 18 अक्टूबर 2021 को इक्कीस रुपये के आसपास का चलता था वो आज छः रुपये अठारह पैसे के आसपास दिखाई दे रहा है आपको। 13 अप्रैल 2022 की बात कर रहा हूँ, छः रुपये अठारह पैसे के आसपास चल रहा है अभी फिलहाल स्टॉक। इसका कारण मैं आपको बता देता हूँ। जून 2021 में 53.67% प्रमोटर होल्डिंग थी, जो सितंबर 2021 तक 53.48 थोड़ी सी घटी। दिसंबर 2021 के आसपास ऑलमोस्ट 10% इसमें से कम हो गए। प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग 10% कम कर ली, इसमें 43.28 हो गई, जो कि सितंबर 2021 में थी 53 और दिसंबर के आसपास हो गई 43, ऑलमोस्ट 10% कम कर लिया। जैसे ही मार्च 2022 आया तो आप देख सकते हैं सडनली प्रमोटर्स ने अपनी सारी होल्डिंग्स बेच दी। अब उनके पास मात्र 3.36 बचा हुआ है, जो दिसंबर 2021 तक 43.28 था, अब वो बच के रह गया मात्र 3.36। अब आप देख सकते हैं इस स्टॉक में गिरने की संभावना बनती ही बनती। अब इस स्टॉक में आपको क्यों खरीदना था इस स्टॉक को? आपको इस स्टॉक में जब प्रमोटर होल्डिंग है ही नहीं तो स्टॉक तो गिरने वाला था ही, तो स्टॉक में कुछ निवेश करने जैसा था ही नहीं। अब आप देख सकते हैं जून 2021 को रिटेल निवेशकों ने जो इन्वेस्ट कर रखा था वो था ऑलमोस्ट 37.85%। सितंबर 2021 में आते आते ये हो गया 40% ऑलमोस्ट। दिसंबर 2021 तक आते आते ये हो गया 57% और मार्च 2022 तक आते आते 96% ऑलमोस्ट हो गया। अब आप सोच सकते हैं इसमें सिर्फ रिटेल निवेशक बचे हैं, प्रमोटर होल्डिंग ऑलमोस्ट जीरो हो चुकी है। 3.36% ऑलमोस्ट नाम के लिए रह गई है। 96% रिटेल निवेशक इसमें अपना माल लगा के बैठे हैं। अब आप क्या सोच रहे हैं कि ये स्टॉक सौ रुपये या दो सौ रुपये या चार सौ रुपये या एक हज़ार तक पहुंच जाएगा? बिल्कुल भी नहीं पहुंचेगा, क्योंकि कंपनी की हालत पूरी तरीके से ख़राब है। आप इसके अगर फाइनेंशियल की बात करें तो फाइनेंशियल भी मैं आपको दिखा देता हूँ। फाइनेंशियल कुछ बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं होंगे कंपनी के। टोटल रेवेन्यू में कुछ ज़्यादा बढ़ोतरी नहीं हुई है। 20 से 37 जो 2020, 2019 में 82 हुआ करती थी वो फाइनेंशियल ईयर 2021 में 37 है। ई बिड्डा ई बिड्डा ऑलमोस्ट स्टेबल है। ईपीएस की बात करें तो ईपीएस माइनस में जा चुका है। तो इस कंपनी में ऐसा कुछ नहीं है कि बढ़ने जैसा आपको कुछ मिलेगा, क्योंकि टोटल प्रमोटर होल्डिंग, प्रमोटर्स ने अपनी सारी होल्डिंग बेच चुके हैं उसमें ऑलमोस्ट। सिर्फ इसमें रिटेल निवेशक बचे हैं जो स्टॉक को चला रहे हैं। तो स्टॉक में आप किसी भी तरीके से निवेश करेंगे तो आप ये चीज़ सोच के निवेश कर रहे हैं कि इसमें आप करोड़पति बन जाएंगे तो बिल्कुल नहीं बन पाएंगे आप। तो इस स्टॉक को आप बिल्कुल भूल जाइए, इस स्टॉक में आप निवेश ना करें, ज़्यादा अच्छा है किसी दूसरे स्टॉक को देख सकते हैं आप जिसमें प्रमोटर होल्डिंग स्ट्रांग हो और बाकी म्यूचुअल फंड्स, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन और फॉरेन इंस्टीट्यूशन ने भी थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट किया हो और रिटेल निवेशकों ने भी थोड़ा बहुत पैसा डाला हो। ऐसे स्टॉक ढूंढे जिसमें संभावनाएं आगे आने वाले समय में बन सकें, भले ही वो पाँच साल बाद बने लेकिन बने। Thank you so much.